गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope all are very good. आज हम करेंगे जीके का question number four, five and question number six, three question आज हम करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन में हम देखेंगे कि इंडिया का जो पहला सुपर कंप्यूटर था वो कौन सा था, इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में देखेंगे और फादर ऑफ कंप्यूटर किसे कहते हैं वो हम यहाँ पे देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव में हम लोग जो वो बैंकर्स बैंक ऑफ इंडिया देखेंगे जो कि आरबीआई है, और कुछ बैंक्स की हम लोग बात करेंगे जिसमें हम कैश रिजर्व रेशो के बारे में बात करेंगे, रेपो रेट के बारे में बात करेंगे और रिवर्स रेपो रेट के बारे में भी बात करेंगे। और लास्ट क्वेश्चन में हम देखेंगे कि लार्जेस्ट एनिमल्स कौन सा है पूरे वर्ल्ड का, ठीक है, और उसके वेट की भी हम लोग बात करेंगे और बात करेंगे कि कितने पाउंड्स का जो वो ये होता है और कितने एलिफेंट के बराबर जो वो ये होता है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाली है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर से, which is India's first super computer. तो इंडिया का जो पहला सुपर कंप्यूटर था वो था परम 8000, ठीक है। देखिए ऑप्शन भी कैसे दिए गए हैं, अगर आपको परम ही याद होगा, P A R A M, इसकी फुल फॉर्म के बारे में भी देखेंगे तो आप जो वो यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं। तो आपने 8000 याद रखना है। देखिए बड़े बड़े जो भी क्वेश्चन हो, सॉरी जो भी एग्जाम होते हैं बाद में आप जब प्लस टू के बाद या कॉलेज के बाद जो वो जब भी कोई एग्जाम देंगे, एंट्रेंस हो चाहे वो कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, वहाँ पे जो वो ऑप्शन ऐसे ही पूछे जाते हैं जहाँ पे वो ऑप्शन आपको कंफ्यूज करेंगे, लेकिन आपको जो वो अच्छे से एग्जैक्ट पता होना चाहिए। तो परम 8000 जो वो इंडिया का पहला सुपर कंप्यूटर था। अगर मैं बात करूँ P A R A M Param की, तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है, इसकी जो डेफिनेशन होती है, तो वो होती है पैरेलल मशीन। तो इसको भी आप याद रखिए, पैरेलल मशीन जो कि डिजाइन की गई थी सीडेक के द्वारा। सीडेक की अगर आपको फुल फॉर्म पता नहीं है तो इसकी भी आ, जान लो कि सीडेक क्या होता है। सीडेक होता है centre for development of advance computer, ठीक है, centre for development of advance computer, ठीक है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है, इसके द्वारा ये डिजाइन किया गया था। तो परम जो एट थाउजेंड है पहला सुपर कंप्यूटर था जिस जो लगभग 1991 में जो वो बन आया था, ठीक है। उसके बाद वाला जो वो परम टेन थाउजेंड था, ठीक है। इसके बाद जो वो परम टेन थाउजेंड था, ठीक है। हम इंडिया की बात कर रहे हैं, ठीक है। परम टेन थाउजेंड जो वो इसके बाद आया था, जो कि नाइनटीन नाइनटी एट में जो वो आया था। अगर हम बात करें फादर ऑफ कंप्यूटर की, तो फादर ऑफ कंप्यूटर आपको पता होना चाहिए पहले से ही, चार्ल्स बेबेज को फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है, रियल फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है। ये जो है वो बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और टैलेंटेड साइंटिस्ट इनको बोला जाता है, मैथमेटिशियन, ठीक है, मैथमेटिशियन, इकोनॉमिस्ट या इंजीनियर भी ये थे, ठीक है। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका आंसर हो जाता है ए ऑप्शन, परम 8000। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं, which bank is called banker bank of India. तो देखिए बैंकर बैंक ऑफ इंडिया या सेंट्रल बैंक इंडिया का कौन सा है, तो वो है आरबीआई। आरबीआई की फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, Reserve Bank of India, first option हमारा सही हो जाएगा। बैंकर्स बैंक ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को कहा जाता है। और सेंट्रल बैंक भी इंडिया का कौन सा है? RBI, Reserve Bank of India है। ठीक है, इसको जो वो सभी जितने भी बैंक है, जो भी कमर्शियल बैंक है, जैसे जो भी प्राइवेट हो चाहे वो सरकारी हो, जैसे पीएनबी हो गया, आपने ज़्यादातर नाम सुना होगा, ठीक है, आपने एसबीआई का नाम सुना होगा, ठीक है, तो ये सारे जो भी बैंक है वो किसके अंडर आएँगे? आरबीआई के अंडर ही आएँगे। देखिए क्या होता है, सबसे पहले बात करते हैं सी आर आर की, ठीक है, C R R cash reserve ratio के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो कैश रिजर्व रेशो जो वो कितना चला है आजकल, वो चला है थ्री परसेंट। ये जो वो थ्री परसेंट क्या है, देखिए जो भी बैंक्स होते हैं उनको जो वो कुछ रिजर्व रखना पड़ता है सेंट्रल बैंक के पास, मतलब कि आरबीआई के पास जो वो कुछ रिजर्व रखना पड़ता है। ये जो वो एक मिनिमम अमाउंट होता है, मतलब कि थ्री परसेंट जितना भी एनुअल जो भी मतलब कि उनके पास आएगा, जितना पैसा आएगा उसका जो वो थ्री परसेंट तो उन्हें आरबीआई के पास रखना पड़ता है, कैश रिजर्व रेशो उसको हम लोग बोलते हैं। आजकल कितना चला है, थ्री परसेंट के आसपास चला है, थ्री परसेंट ही ज़्यादा रहता है मिनिमम अमाउंट इसको बोला जाता है। देखिए अब क्या हुआ, इसको देखिए रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट की बात करते हैं तो रेपो रेट क्या होता है और रिवर्स रेपो रेट क्या होता है। देखिए ये हो गए छोटे छोटे बैंक, जिसमें कि R sorry S B I, P N B या और अदर भी कई सारे बैंक हो गए, ठीक है। ये है हमारा बड़ा बैंक जो कि सेंट्रल बैंक है, RBI, Reserve Bank of India, ठीक है। देखिए जब ये जो वो इनको थ्री परसेंट दे रहा है, ठीक है, थ्री परसेंट दे रहा है तो उसको बोल देंगे कैश रिजर्व रेशो। अब देखिए, अब मान लो इन बैंक्स के पास जो वो आ, कम पैसा हो गया, ठीक है, बैंक के पास जो वो कम पैसा है, इनको जो वो लोन चाहिए। अब लोन चाहिए तो आरबीआई के पास जाएँगे, क्योंकि आरबीआई के पास थ्री परसेंट जाता रहता है, बहुत सारे बैंक है, इसलिए जो वो उसके पास भी बहुत सारा रिजर्व इकट्ठा हो जाता है। अब मान लो किसी बैंक के पास जो वो, किसी बैंक ने जो वो लोन लेना है, आरबीआई के पास चला गया, ठीक है, लोन लेने के लिए आरबीआई के पास अब वो चला गया। अब आरबीआई ऐसे तो नहीं देगा, क्योंकि उसको भी जो वो इंटरेस्ट लेना पड़ेगा, इंटरेस्ट लेगा तभी तो उसको भी कुछ फायदा होगा। अब आरबीआई बोलेगा कि मैं जो वो आपको कितना परसेंट पर दे, दे देता हूँ, फोर परसेंट पर। तो ये जो फोर परसेंट पर आरबीआई बैंकों को देता है, इसको बोलते हैं रेपो रेट, रेपो रेट इसको बोला जाता है। अब ध्यान दीजिए, अब बाद में क्या हुआ कि इसके पास तो बहुत सारा पैसा हो गया, ठीक है, थ्री परसेंट तो वो देता है कैश रिजर्व रेशो, लेकिन मान लो इन बैंक्स के पास जो भी सभी बैंक्स हैं उनके पास ज़्यादा पैसा हो गया। अब कोई बैंक चला गया आरबीआई के पास, मान लो कि आ, मेरे पास बहुत ज़्यादा पैसा हो गया तो वो आप रख लो, ठीक है, आ, वो आप रख लो।
अब देखिए ये बोलेगा कि मुझसे जो वो पैसा ले लो अब, ठीक है। अब आरबीआई तो इनका भी बाप है, ठीक है, इनका फादर है, ठीक है, मतलब ऐसे मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो ये बोलेगा, ये समझेगा कि हमें भी जो वो फोर परसेंट जो वो इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है। लेकिन आरबीआई जो वो बहुत चालाक है, इसलिए ये देता है हमेशा ही फोर परसेंट से कम, मतलब कि रेपो रेट से जो वो हमेशा ही जो वो रिवर्स रेपो रेट जो वो बिल्कुल कम होगा, जो कि आज आजकल चल रहा है थ्री पॉइंट थ्री फाइव, ठीक है, इसके आसपास जो वो चल रहा है। मतलब कि देखिए जब आरबीआई जो वो लेगा तो वो अच्छा लेगा नहीं देगा, जब आरबीआई जब वो किसी को पैसे देगा तब तो फोर परसेंट ब्याज लेगा, लेकिन जब खुद लेगा तो थ्री पॉइंट थ्री फाइव ही देगा। तो हमेशा याद रखिए रिवर्स रेपो रेट जो वो हमेशा ही कम रहेगा रेपो रेट से, ठीक है। आई होप कि आप समझे होंगे अच्छे से, अगर एक बार नहीं समझे होंगे तो एक बार फिर से वीडियोस को देख सकते हैं। तो banker bank bankers bank of India किसे कहा जाता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, which is largest animal in the world. तो लार्जेस्ट एनिमल्स कौन सा है पूरे वर्ल्ड में? तो वो है ब्लू व्हेल। इसका नाम आपने सुना होगा, जो कि लगभग कितने के आसपास होती है, फोर हंड्रेड थाउजेंड पाउंड्स के आसपास इसका जो वो वजन होता है, ठीक है। कई छोटी भी होती है लेकिन इसका जो मैक्सिमम इतना इसके आसपास होता है, ठीक है, पाउंड्स, ठीक है, पाउंड्स में मैं आपको बता रहा हूँ। तो एक पाउंड जो वो होता है लगभग, एक पाउंड होता है जीरो पॉइंट फोर फाइव, आगे भी आप फोर फोर नाइन, ठीक है, ऐसे होता है, जीरो पॉइंट फोर फाइव के आसपास जो वो ये होता है। तो अगर मैं बात करूँ किलोग्राम्स में तो कितना हो गया, one lakh eighty one four three six, ठीक है, one lakh eighty one thousand four hundred thirty six kilograms के आसपास इसका जो वेट होता है। अगर हम बात करें कि कितने एलिफेंट्स के बराबर होता है, लगभग होती है लगभग ब्लू व्हेल, तो ये जो वो थर्टी टू या थर्टी थ्री एलिफेंट के बराबर होती है। देखिए कितनी बड़ी ही होती है, ठीक है। तो सबसे बड़ा जो भी जानवर है, एनिमल है पूरे वर्ल्ड में, वो कौन सा है, ब्लू व्हेल। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। Okay, thank you and have a nice day.